दान गुण। मज़ेदार कहानियाँ सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तिलिंग देश का राजा विशाखदत्त दानी था। प्रधानमंत्री चाहता नहीं था कि यूँ देश की आमदनी इस प्रकार खर्चा हो। मौका पाकर उसने राजा को समझाना चाहा। एक गरीब औरत एक दिन राज्यसभा में आई। उसने कहा, महाराज, दो साल पहले मेरा पति एक दुर्घटना में मर गया। तब से मैं अनाथ हो गई। एक ही बेटा है और वह बीमार है। उसकी चिकित्सा के लिए मुझे आपकी सहायता चाहिए। जन्म भर आपकी ऋणी रहूंगी। जोर जोर से रोती हुई वह कहने लगी। विशाखदत्त का दिल उसकी करुण कथा सुनकर पसीज उठा। उसने उसे सौ अशरफियाँ दी और भेज दिया। दूसरे दिन सिपाहियों ने उस युवती को कैद किया और राजा के पास ले आए। उन्होंने राजा से कहा, महाराज, यह एक नंबर की धोखेबाज है। मंत्री ने उसके पीछे एक खुफिया लगा दिया, जिससे सच्चाई मालूम हुई। उसका पति और उसका बेटा दोनों सकुशल हैं। तब मंत्री ने दखल देते हुए कहा, देखा महाराज, आपके Dan gun का सहारा लेकर आप ही को कैसा धोखा दिया। राजा ने उस युवती को गौर से देखते हुए कहा, महामंत्री, कष्टों की कल्पना करके रोना धोना सहज है, किंतु यह साधारण व्यक्तियों के बस की बात नहीं है। इसमें बड़ी अभिनेत्री के लक्षण दिखाई दे रहे हैं। कलाकारों का सम्मान करना भी तो हमारी जिम्मेदारी है। सौ अशरफियाँ उसे और दीजिए और विदा कीजिए।